हेलो गाइज, वेलकम बेक टो मैं चैनल, तो आज एक मूवी रिलीज हुई है जो की चुपचाप से रिलीज हो गई है जिसकी कोई हाइप नहीं थी कोई प्रमोशन नहीं था मूवी का नाम है The Great Indian Family जो की विक्की कोचल की मूवी है और मानुशी चिलर इसमें में लेड में है विक्की कोचल की आपने लास्ट मूवी देखी होगी जिसका नाम था जरा हटके जरा बजके मुझे कुछ खास पसंद नहीं आए थी लेकिन वो मूवी काफी हिट हुई थी और उस मूवी के हिट होने के बाद ये मूवी आई है और सबसे बड़ी बात यह है कि यह इसराज फिल्म के अंडर बनी है और फिल्म से पहले ट्रेलर बी आया था इसकर गाना आया था मुझे लेकिन गानłem को बिल्कुल पता नहीं है मूवी रिलीज हो गई उस से पहले कोई है जो कि आपको बताने रहू हूँ movie release हुई है उससे पहले कोई भी hype नहीं थी जैसा कि मैंने पहले भी बताया यसराज films के अंडर ये बनी है कोई छोटा banner भी नहीं है इस banner के अंडर बनने वाले movies की वैसे ही hype होती है लेकिन movie काफी decent है काफी अच्छे लगे मुझे इसकी कोई hype नहीं थी movie को hit होने के लिए सिर्फ और सिर्फ word of mouth की publicity की ज़रूरत पड़ेगी अगर वो थोड़ा सा promotion करते तो movie अच्छी होती और कमाल की बात यह है कि movie जरा हटके जरा बचके से काफी अच्छी movie है हाला कि इसमें भी कुछ चीज़े हैं जो की नहीं होनी चाहिए थी लेकिन यह काफी अच्छी movie है आपको पूरा enjoy देगी इसके story के बारे में बता हूँ तो हमने ट्रेलर में भी डिसकस किया था story वैसी ही है जिसमें विक्की कोशल भजनकुमार बने हुए है इसी कारण विक्की कोशल की जो एज हो रखी है शादी की तो लड़किया उनको भाव नहीं देती है उनके पैर चुके उनको ग्रीट करती है इसी जदल जहद में विक्की कोशल लगे रहते है विक्की कोशल ने बहुत बड़ी परफॉम किया है काफी अच्छी उनकी परफॉमस दिखी है मुवी का प्लोट जब शुरू होता है जब एक लेटर आता है और उसमें बताया जाता है कि विक्की कोशल बाई बर्थ एक मुसलिम है इसी के बाद पूरी मुवी का सिनेरियो सेट होता है कैसा उसका रियक्शन होता है कैसे उसकी फैमिली वाले रियक्ट करते है कैसे आसपर उसके लोग रियक्ट करते है तो इसी topic के बारे movie है, लेकिन इन्होंने जो negative चीज में एक और count करूँगा, मैं इन्होंने एक romantic angle इसमें बढ़ा दिया है, और दूसरी चीजे भी add करी हैं, जो कि आप movie देखके बता लगाएंगे, romantic angle अगर मानुसी चिलर के साथ नहीं होता, तो भी कोई बात नहीं थी, यह topic पे बात करती है movie, काफी बढ़िया तरीके से बात करती है, आपको मजाएगा देखके, और मानुसी चिलर की बात करूँ तो उनका एक normal सा character था, उतनी ज़्यादा कुछ चीजे थी नहीं, उनकी जब ज़रूरत होती है, इस क्रियर पे तभी उनको लाया जाता है, और positive के ब मेरे ख्याल से अगर ऐसा था, तो उन्होंने ये movie, OTT पे release करनी चाहिए थी, जिससे लोगों को पता जलता movie को देखते ना देखते तो फरग नहीं पड़ता, अभी क्योंकि theater में आई है, तो collection भी matter करता है, और विक्की कॉचल ने जो last movie का अच्छा खासा collection दिया है, जो कि एक hit movie निकली है, उसके बाद ऐसी movie आना इस राज फिल्म के लिए काफी बुरी बात है, उन्होंने अच्छी movie को promote नहीं किया, तो देखते हैं movie का क्या होता है, आज release हुई है, दो तन दिन में पता चली जाएगा, उसके बारे मीं बात कर लेंगे किसी वीडियो में, आप च